Hello everyone, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjita and आज के इस पर्टिकुलर सेशन में बात करेंगे Supreme Court के एक लैंडमार्क डिसीजन के बारे में जो कि Section 308 IPC से डील करता है। तो Section 308 में बेसिकली आपको Attempt To Culpable Homicide के बारे में बताया गया है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि टू नाइन, Section 299 और Section 300 आपका culpable homicide amounting to murder and not amounting to murder के बारे में बात करता है। लेकिन इन दोनों ऑफेंसेस को करने की अगर कोशिश की जाती है, यानी कि अटेम्प्ट किया जाता है और वो क्राइम अगर आपका सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं हो पाता है तो उसकी अलग-अलग पनिशमेंट 307 और 308 के अंदर में दी गई है। तो आज का ये जो हमारा जजमेंट है ये Section 308 से डील करता है। Now session start करने के पहले गाइज, अगर आपने अभी तक मेरे साथ टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम पर कनेक्ट नहीं किया है तो जल्दी से कनेक्ट कर लो, ताकि आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी क्वेरीज हैं, वो सब कुछ आप यहाँ पे पूछ सकते हो। प्लस जितने भी अपकमिंग सेशंस होते हैं उनकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे टेलीग्राम के थ्रू मिलती रहेगी। ऑल्सो गाइज ध्यान रखिएगा कि आज हो चुकी है 8 तारीख, 4 दिन का समय और बचा है आपके पास। अगर आप StudyIQ Judiciary के दूसरे लाइव फाउंडेशन बैच के लिए एनरोल करना चाहते हैं तो बैच आपका 12 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है एंड किसी भी स्टेट की तैयारी आप कर सकते हो इसे, अ, कोर्स में एनरोल करके। प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक की पूरी प्रिपरेशन आपको करवाई जा रही है। तो कोर्स का जो प्राइस है that is twenty four triple nine and आप एनरोल कर सकते हो मेरा कोड ए आर जे यूज करके। बाकी वेबसाइट कहाँ पे है, एनरोल कैसे करना है, ये सब कुछ मैं एक बार आपको सेशन के एंड में समझा दूंगी। तो देखिए बेसिकली आज का ये जो केस है हमारा, इसमें होते हैं 3 एक्यूज्ड, ठीक है। ये एक बस से गिरने वाला केस है। तो देखिए ये 3 लोग हैं, यानी कि एक बस का ड्राइवर होता है, एक बस का कंडक्टर होता है और एक बस का क्लीनर आपका होता है। ये 3 लोग हैं जिनके ऊपर Section 308 का आरोप लगाया जाता है कि आपने भाई attempt to culpable homicide, uh, not amounting to murder यहाँ पे किया है। अब देखिए केस के फैक्ट्स आपके ये हैं कि जो लड़की है, यानी, अ, जिसका यहाँ पे अटेम्प्ट करने की इनके हिसाब से कोशिश की गई है, लड़की अपने बहन के साथ एक बस स्टॉप पे वेट कर रही थी सुबह स्कूल जाने के लिए, बस लेने के लिए, ठीक है। इतने में क्या हुआ कि बस स्टॉप पे बस आई तो लड़की की जो बहन है और जो बाकी बच्चे वहां, अ, स्कूल जाने के लिए वेट कर रहे थे बस में चढ़ने का, वो सारे बच्चे आपके जो है बस में यहाँ पे चढ़ जाते हैं, ठीक है। एंड में आखिर में बच जाती है विक्टिम यहाँ पे। अब विक्टिम ने यहाँ पे क्या किया, जब लड़की ने, अ, विक्टिम ने यहाँ पे बस में चढ़ने की कोशिश की तो जो फुटबोर्ड होता है, अ, बस का, यानी जो एक पायदान टाइप का बना होता है जिसपे हम पैर रख के बस में चढ़ते हैं, वो लड़की ने बस उस पे अपना पैर रखा ही था कि इतने में बस आगे चल दी यहाँ पे, ठीक है। और जो क्लीनर था, अ, जो बस को साफ करता है, वो पर्सन भी वहीं पे खड़ा हुआ था, उसने भी लड़की को बाहर धक्का मारने की यहाँ पे कोशिश की। इससे क्या हुआ, लड़की बाहर नीचे गिर गई। अब लड़की यहाँ पे नीचे गिरी तो भाई जो बस का पिछला पहिया था उसके नीचे वो आ गई, ठीक है। तो लड़की की डेथ तो यहाँ पे कॉज नहीं हुई, लेकिन हाँ काफी ज्यादा इंजुरीज उसको यहाँ पे आ गई थी, यानी कि काफी ज्यादा ग्रीवियसली हर्ट जो है लड़की यहाँ पे हो गई थी, ठीक है।
अब यहाँ पे जो लड़की के घर वाले हैं, इन्होंने तीन लोगों के ऊपर एलिगेशन लगाया। इनका बोलना था कि पहले तो बस ड्राइवर की गलती है यहाँ पे कि बस ड्राइवर ने गाड़ी ऐसी चला दी बिना देखे कि सारे चढ़ गए कि नहीं चढ़ गए। दूसरी गलती इन्होंने बोला क्लीनर की है कि जब लड़की बस में चढ़ने की कोशिश कर रही थी तो उसने लड़की को बाहर धक्का मारने की कोशिश की कि लड़की बस में ना चढ़ पाए। और तीसरी गलती है कंडक्टर की। तो कंडक्टर आपको जैसे ही पता है कि जो लोकल आपकी बसेस होती हैं उसमें कंडक्टर एक घंटी मारता है ड्राइवर को इशारा करने के लिए कि भाई हाँ लोग सा, सारे लोग चढ़ गए यहाँ पे, आप बस आगे बढ़ा दो। तो तीसरी गलती यहाँ पे कंडक्टर की मानी गई कि भाई आपने देखा नहीं ठीक से कि सारे लोग चढ़ गए कि नहीं, और आपने पहले ही जो है यहाँ पे ड्राइवर को इशारा दे दिया कि आप बस यहाँ पे आगे बढ़ा दो। अब देखिए जैसे कि होता है कि सबसे पहले ये पूरा केस आपका कहाँ पे गया, सेशंस कोर्ट में गया, ठीक है। सेशंस कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि ठीक है ड्राइवर की यहाँ पे गलती नहीं मानी जाएगी, क्योंकि भाई ड्राइवर को तो पता ही नहीं था, ड्राइवर बेचारा बस चला रहा था, ड्राइवर को क्या पता पीछे क्या हो रहा है, कौन चढ़ गया कौन नहीं चढ़ा, कौन यहाँ पे गिर गया। तो सेशंस कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि भाई इस केस में ड्राइवर की गलती नहीं मानी जा सकती, लेकिन हम बाकी लोगों की गलती यहाँ पे मानेंगे, यानी कंडक्टर की यहाँ पे गलती है और आपके क्लीनर की भी यहाँ पे गलती है, और इनकी जो ये गलती है यहाँ पे ये Section 308 के अंदर में आएगी। यानी Section 308, आ, आ, 308 आपका क्या बात करता है, तो Section 299 में आपने पढ़ा है क्या, culpable homicide not amounting to murder के बारे में। इसी तरह हम क्या पढ़ते हैं कि किसी भी क्राइम को करने की चार स्टेजेस होती हैं, इंटेंशन, प्रिपरेशन, इंटेंशन, प्रिपरेशन, अटेम्प्ट और आपका अकम्प्लिशमेंट। अगर तो आपने सामने वाले की जान ले ली, यानी कि आपने culpable homicide अगर कमिट कर दिया, तो मान लिया जाता है कि क्राइम वहां पे आपका अकम्प्लिश हो गया। लेकिन अगर आपने ये ऑफेंस करने की कोशिश की लेकिन आप सक्सेसफुल नहीं हो पाए, यानी कि क्राइम आपका अकम्प्लिश अगर नहीं हो पाया, तो उसे बोला जाता है कि आपने अटेम्प्ट करने की कोशिश की। तो आपको पूरा ऑफेंस होने की पनिशमेंट वहां पे नहीं मिलती है, फिर आपको जो पनिशमेंट दी जाती है वो किसकी होती है, अटेम्प्ट की होती है। तो Section 299 में जो culpable homicide not amounting to murder दिया है, उसकी जो अटेम्प्ट करने की सजा है वो Section 308 के अंदर में दी गई है, जो इन दोनों लोगों पे यहाँ पे लगा दिया गया, यानी कि क्लीनर के ऊपर और कंडक्टर के ऊपर इन्होंने Section 308 यहाँ पे लगा दिया। अब क्लीनर और कंडक्टर यहाँ पे गए हाई कोर्ट में, इन्होंने बोला भाई ये तो गलत है, आप हमारे ऊपर culpable homicide not amounting to murder कैसे लगा सकते हो, हमने लड़की को जान से मारने की कोशिश यहाँ पे थोड़ी ना की है। यानी कि मेंजरिया होना, इंटेंशन होना, नॉलेज होना, ये सारी चीजें जरूरी होती हैं Section 308 आपका यहाँ पे लगने के लिए। अब हाई कोर्ट ने यहाँ पे क्या किया, हाई कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई क्लीनर की भी गलती नहीं है, यानी वो पर्सन जो उस लड़की को धक्का बाहर मार रहा था बस के, उन्होंने बोला कि हाँ भाई क्लीनर की भी यहाँ पे कोई गलती नहीं है, लेकिन यहाँ पे पूरे केस में गलती कंडक्टर की है कि भाई जब आपको दिख रहा था कि लोग बस में चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, लोग अभी तक पूरी तरह बस में चढ़े नहीं है, बस वाले, अ, ड्राइवर को आपने पहले यहाँ पे इशारा दे दिया बस आगे चलाने के लिए, तो ऐसे में कंडक्टर की गलती है और कंडक्टर की वजह से वो लड़की यहाँ पे जो है, अ, उस, उसको यहाँ पे इंजुरीज वगैरह आपकी पहुंची है, तो 308 की सजा यहाँ पे कंडक्टर को दी जाएगी। अब एक बार मैं आपको Section 308 यहाँ पे समझा देती हूँ। Section 308 आपका ये बोलता है कि बेसिकली किसी भी पर्सन ने अगर ऐसा कोई भी एक्ट किया है जहां पे आपको इंटेंशन था, या नॉलेज थी कि अगर ये एक्ट आपका कंप्लीट हुआ तो आप सामने वाले पर्सन की यहाँ पे क्या कर दोगे, डेथ कॉज कर दोगे। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि, अ, culpable homicide not amounting to murder में इंटेंशन, नॉलेज या प्रोबेबिलिटी ऑफ कॉजिंग डेथ क्या होता है, थोड़ा कम होता है, यानी उतना हाई नहीं होता जितना मर्डर में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे उस पर्सन को बेसिकली अटेम्प्ट की पनिशमेंट दी जाती है जो कि Section 308 में यहाँ पे दिया गया है। इसका एक इलस्ट्रेशन अगर मैं आपको समझाऊं तो 308 का जो इलस्ट्रेशन है वो भी यही चीज बोलता है। तो जैसे कि आपको पता है कि grave and sudden provocation section 300 of IPC में आपको बताया गया है। Section 300 में ये बोला गया है कि मर्डर का एक एक, एक एक्सेप्शन है, एक डिफेंस है जो आपको मिलता है, that is grave and sudden provocation. तो अगर आपने ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में आके किसी पर्सन को, अ, मारने की कोशिश की है तो वहां पे आप पे Section 300 नहीं लगाया जाता, वहां पे आप पे Section 299 लगाया जाता है, यानी कि culpable homicide not amounting to murder. अब let's say कि मैंने गुस्से में आके, मैंने ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में आके अगर आपको मारने की कोशिश की, लेकिन आप मरे नहीं, मेरा एक्ट वहां पे काफी था आपको मारने के लिए, आपकी जान लेने के लिए, लेकिन मैंने तो एक्ट किया लेकिन आप बच गए, आपकी किस्मत वहां पे अच्छी थी। तो ऐसे में मुझ पे यहाँ पे क्या लगाया जाएगा, Section 308 यहाँ पे लगाया जाएगा। तो अगेन आप 308 की एक चीज यहाँ पे समझ रहे हो कि मे, मेरे अंदर से ये होना चाहिए कि मैं आपकी जान लेना चाहती थी, मैं आपको मारना चाहती थी, उस इंटेंशन से मैंने आपके ऊपर अटैक किया, लेकिन आप बच गए। अब ये जो पूरी कहानी मैंने अभी तक आपको बताई है बस वाली, इसमें कहाँ ऐसा लग रहा है कि क्लीनर या कंडक्टर या ड्राइवर उस लड़की को मारना चाहते थे, यानी कि उनका इंटेंशन था, उनका मेंस रिया था कि वो ब-, लड़की जो है जानबूझ के बस से नीचे गिर जाए और बस के जो पि-, अ, पिछला पहिया है उसके नीचे आ जाए और उसकी डेथ वहां पे क-, जो है वो कॉज हो जाए। तो सेम चीज यहाँ पे Supreme Court ने भी बोली कि भाई कन-, चलो Supreme Court ने यहाँ पे बोला कि जो क्लीनर है और जो ड्राइवर है उनको तो यहाँ पे पहले ही रिहा किया जा चुका है, लेकिन जब बात आती है कंडक्टर की, जिसको आप Section 308 के अंदर में सजा दे रहे हो, तो भाई कंडक्टर के पार्ट पे ऐसा कहाँ दिख रहा है कि वो लड़की की जानबूझ के डेथ कॉज करना चाहता था या वो चाहता था कि लड़की नीचे बस से गिर जाए और बस के पहिए के वो नीचे यहाँ पे आ जाए। तो कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि भाई कंडक्टर ने जो गलती की यहाँ पे कि उसने बिना देखे कि लड़की चढ़ी कि नहीं चढ़ी उसने बस आगे बढ़ाने को बोल दिया, ये नेग्लिजेंसी मानी जा सकती है, ये लापरवाही मानी जा सकती है, लेकिन इसे हम इंटेंशनल एक्ट नहीं बोलेंगे डेथ कॉज करने का। उन्होंने बोला कि देखो सीधी सी बात है, जब ये सारे बच्चे स्कूल जाने के लिए बस में चढ़ रहे थे उस टाइम पे बस बहुत ज्यादा क्राउडेड थी, बहुत सारे लोग बस स्टॉप पे भी खड़े हुए थे बस में चढ़ने के लिए यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे में हाँ ऑब्वियस सी बात है कंडक्टर की ये ड्यूटी है कि भाई जब वो देख ले कि सारे लोग बस में चढ़ गए हैं उसके बाद ही वो ड्राइवर को बोले, अ, बस आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने बोला कि भाई कंडक्टर के पा-, पार्ट पे बस इतनी ही गलती है कि जो प्रिकॉशन, जो केयर उसको यहाँ पे रखनी चाहिए थी, आ, ये चीज चेक करने के लिए, वो उसने यहाँ पे नहीं की, ठीक है। तो इसे हम नेग्लिजेंसी बोलेंगे, लेकिन अगेन यहाँ पे आपका Section 308 आपका जो है अट्रैक्ट नहीं हो सकता। तो यानी कि जो कंडक्टर है आपका उसके पार्ट पे नेग्लिजेंसी यहाँ पे देखी गई है, ठीक है, इसको हम रेकलेसनेस आपका बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो लड़की की, जो लड़की को यहाँ पे ग्रीवियस हर्ट यहाँ पे आया है, ठीक है, वो Section 308 के अंदर में पनिशेबल नहीं हो सकता। वो आपका कहाँ पनिशेबल होगा? Section 300, 338 of IPC के अंदर में पनिशेबल होगा। यानी जो आप उसको attempt to commit culpable homicide के हिसाब से पनिशमेंट देने की बात कर रहे हो, वो यहाँ पे नहीं दी जा सकती। पनिशमेंट जो है उनको Section 338 के हिसाब से यहाँ पे दी जाएगी। तो अगेन बेसिकली इस केस से हमको यही चीज यहाँ पे समझ में आती है। Supreme court ने यहाँ पे यही चीज बोली कि भाई इनका जो सेंटेंस है वो मॉडिफाई किया जाए, क्योंकि आप गलत provision के अंदर में सामने वाले पर्सन को सजा दे रहे हो। उसका जो कंडक्ट यहाँ पे हुआ या जो उसका एक्ट यहाँ पे था, जो लापरवाही उसने यहाँ पे दिखाई, उससे कहीं ये प्रूव नहीं हो रहा है कि उसका गिल्टी माइंड था या मेंस रिया था या इंटेंशन था सामने वाले पर्सन को ऐसी बॉडीली इंजुरी कॉज करने के लिए या ऐसा कुछ करने के लिए कि वो मर जाए, सामने वाले पर्सन की डेथ कॉज हो जाए। इसलिए मैंने आपको Section 308 का इलस्ट्रेशन बताया कि भाई जहाँ तो मैं चाहती हूँ कि मैं आपकी डेथ कॉज करूँ, मैंने उस हिसाब से आपके ऊपर एक्ट किया कि मैं चाह रही थी आपकी डेथ कॉज हो जाए, वहाँ पे आप बच जाते हैं, तो भाई बात सही है कि आप मेरे ऊपर Section 308 यहाँ पे लगाओ। बट जहाँ मुझसे लापरवाही से आपकी डेथ कॉज हो सकती थी लेकिन डेथ कॉज नहीं हुई, तो लापरवाही में और इंटेंशन और नॉलेज में बहुत डिफरेंस होता है। मतलब इंटेंशन और नॉलेज और लापरवाही के अलग-अलग प्रोविजंस आपके बताए गए हैं, तो इसलिए मेंस रिया होना या गिल्टी माइंड होना बहुत ज्यादा यहाँ पे जरूरी है, ठीक है, जो कि क्लियरली यहाँ पे ना तो कंडक्टर का था, ना ही ड्राइवर का था और ना ही आपके क्लीनर का यहाँ पे था, ठीक है। तो इन्होंने सेम चीज यहाँ पे बोली कि भाई जो तीनों थे बेचारे, इनको ये नहीं पता था कि इनकी इस लापरवाही से इतना बड़ा इंसिडेंट वहाँ पे हो जाएगा। ऑब्वियसली बात है कि हमें थोड़ी ना पता होता है कि हमारी लापरवाही सामने वाले पर्सन को किस लेवल से अफेक्ट कर सकती है। भाई कंडक्टर ने तो ड्राइवर को चलने को आगे बोल दिया, ठीक है, उसने घंटी बजा दी, ड्राइवर ने बस आगे बढ़ा दी, लेकिन उन तीनों के माइंड में ये चीज क्रॉस नहीं की होगी कि भाई बस में चढ़ने की कोई कोश-, पर्सन कोशिश कर रहा होगा जो कि बस के नीचे गिर जाएगा और बस के पिछले पहिए में वो वहाँ पे आ जाएगा, इतना किसी ने सोचा नहीं होता है वहाँ पे। तो कोर्ट ने बोला कि ये सारी चीजें क्या सिग्निफाई करती हैं, ये यही सिग्निफाई करती हैं कि उनका इंटेंशन, उनका नॉलेज यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं था, जो कि Section 299 में जिस इंटेंशन की, जिस नॉलेज की बात की गई है, जो सारे इंग्रेडिएंट्स आपके प्रेजेंट होने चाहिए culpable homicide not amounting to murder में, उनमें से यहाँ पे कुछ भी आपका प्रेजेंट नहीं था। तो यानी ये Section 308 के अंदर में ऑफेंस आपका बन ही नहीं सकता। ये कहाँ जाएगा? Section 338 IPC में आपका जाएगा। सो गाइज I hope ये काफी इंपॉर्टेंट जजमेंट था आपका, तो इसको नोट डाउन करके रख लीजिएगा। अगर आपसे कोई भी Mains के अंदर में क्वेश्चन या सवाल पूछा जाता है तो वहाँ पे इस जजमेंट को एक्सप्लेन करके आप, अ, जो है बढ़िया तरीके से बता सकते हैं कि भाई Section 308 जो है वो कब आपका अट्रैक्ट होता है और कब अट्रैक्ट नहीं होता है। सो I hope ये जजमेंट आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। नाउ जैसे कि मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में बताया था कि गाइज, आ, 12 जुलाई से दूसरा लाइव फाउंडेशन बैच आपका स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। किसी भी स्टेट की आप तैयारी कर रहे हो, राजस्थान हो, यूपी हो, एमपी हो, दिल्ली हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, हिमाचल हो, गुजरात हो, कुछ भी हो, किसी भी स्टेट की आप तैयारी कर सकते हो इसे कोर्स में एनरोल यहाँ पे करके, ठीक है। कोर्स का जो प्राइस है that is twenty four triple nine. Enrol कैसे करना है ये मैं आपको एक बार यहाँ पे बता देती हूँ। तो भाई एनरोल करने का प्रोसीजर है कि आपको जाना पड़ेगा कहाँ, StudyIQ Judiciary की वेबसाइट पे। तो ये है StudyIQ Judiciary की वेबसाइट। गूगल पे जाना, StudyIQ Judiciary टाइप करना, जैसे ही टाइप करोगे जो सबसे पहली वेबसाइट दिखेगी उस पर क्लिक करना एंड क्लिक करते से ही ये पेज सामने ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ सबसे ऊपर पहला कोर्स क्या दिखेगा आपको, लाइव फाउंडेशन बैच ही दिखेगा। तो बेसिकली आपको डेली बेसिस पे यहाँ पे लाइव क्लासेस प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। लाइव क्लासेस का देखो बेस्ट फायदा, बेस्ट बेनिफिट आपका यही होता है कि आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी क्वेरीज हैं, वो सब कुछ आप लाइव बैच में डिस्कस कर सकते हो। कोई चीज नहीं समझ में आई तुरंत अनम्यूट करो, फैकल्टी को बोलो कि सर वापस से समझा दीजिए, मैम वापस समझा दीजिए, नहीं समझ में आया, ठीक है। तो लाइव बैच का वही पा-, फायदा है कि आपको लिखने की भी जरूरत नहीं है, अनम्यूट करके आप अपने डाउट्स, अ, बेटर तरीके से फैकल्टीज को यहाँ पे बता सकते हो। ऑल्सो डेली आपकी अगर क्लासेस हो रही हैं तो डेली जो भी कुछ आपको पढ़ाया जा रहा है उसके प्रीलिम्स और मेंस के अलग-अलग नोट्स, यानी कि hand written notes, lecture notes आपको मिलेंगे। प्लस डेली आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस यहाँ पे करवाई जाएगी। जो लोग यूपी, उत्तराखंड, बिहार, दिल्ली, राजस्थान, एमपी इन स्टेट्स को टारगेट कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपके लिए तो लॉ के साथ-साथ जीके भी बहुत जरूरी है, करंट अफेयर भी बहुत जरूरी है, तो इनकी क्लासेस भी आपको प्रोवाइड यहाँ पे करवाई जाएँगी। Local Laws की क्लासेस, प्लस एमपी, राजस्थान जैसे स्टेट्स में लैंग्वेज भी आपसे पूछी जाती है, तो हिंग-, हिंदी इंग्लिश आना भी बहुत जरूरी है। दिल्ली के लिए भी इंग्लिश आना इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो लैंग्वेज की क्लासेस भी आपको मिलती हैं। मेंस के आंसर्स कैसे लिखे जाते हैं, आधा, आ, अधिकतर स्टूडेंट्स का ये भी इशू होता है कि मैम मेंस के आंसर कैसे लिखें, कोई चेक करने वाला हो, कोई बता दे कि भाई आंसर सही लिखा है कि नहीं लिखा है। तो मेंस के answer writing sessions, judgment writing sessions, ये सारी चीजें आपको कोर्स में प्रोवाइड की जाएँगी। And the best part, the best part about the course is कि हर स्टूडेंट को यहाँ पे एक मेंटोर असाइन किया जाएगा। आपकी कुछ भी डाउट है, कोई भी दिक्कत अगर आपको आ रही है कोर्स में, you can discuss everything with that mentor, ठीक है। तो इनरोल अगर करना है तो यहाँ पे ऐसे बाय now पे जाना, क्योंकि ऐसे तो कोर्स आपको 40 का दिखेगा लेकिन 40 का है नहीं, ठीक है। यहाँ पे जाके ऐड प्रोमो कोड में जाके एक ही डिस्काउंट कोड है जो आपको लगाना है, विच इज ए आर जे, यानी मेरे नाम के स्टार्टिंग के 3 अक्षर, क्योंकि डिस्काउंट कोड पहले से भी आपको यहाँ लगे हुए कुछ दिखेंगे, बट अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए एंड मेरी मेंटोरिंग में, मेरी गाइडेंस में आप तैयारी करना चाहते हो तो ए आर जे कोड आपको लगाना है। एंड जैसे ही डिस्काउंट कोड आप यहाँ पे लगाओगे 24,999 में ये पूरा कोर्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। 2 साल के लिए दे रहे हैं, डरना मत कि मैम 2 साल तक पढ़ाते ही रहोगे तो हम एग्जाम कब देंगे 2025 में। 2 साल के लिए इसलिए दे रहे हैं कि भाई जितनी लाइव क्लासेस आपकी होंगी 10 से 12 महीने में आपका सिलेबस हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी अगर जितनी लाइव क्लासेस आपकी हुई हैं आप बाद में भी उनको देख के एग्जाम देने के लिए जाना चाहते हो तो आप देख सकते हो। तो कोर्स जो है आपके पास 2025 तक यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो इनरोल करना है, जल्दी से जल्दी इनरोल कर लो। 12 जुलाई से बैच आपका स्टार्ट हो रहा है। इसके साथ साथ अगर किसी को रिकॉर्डेड क्लासेस वाला कोई बैच चाहिए, ठीक है, यानी कि, अ, यहाँ पे आपको महापैक मिल जाएगा जिसमें पहले से रिकॉर्ड करके क्लासेस डाली गई हैं। 16 स्टेट्स की तैयारी आप कर सकते हो यहाँ पे महापैक के कोर्स से। एंड यहीं पे थोड़ा सा नीचे अलग-अलग स्टेट्स के इंडिविजुअल स्टेट स्पेसिफिक कोर्सेज भी हैं, लेकिन ध्यान रखना कि इसमें और महापैक में प्री रिकॉर्डेड क्लासेस ही मिलती हैं, ये लाइव क्लासेस नहीं है।
प्लस जो लाइव क्लासेस के बाकी फीचर्स मैंने आपको बताए, डेली एमसीक्यू, प्रीलिम्स और मेंस के अलग-अलग नोट्स, मेंटोरशिप, वो सब कुछ भी आपको लाइव में ही दिया गया है। तो अकॉर्डिंगली आपको क्या-क्या चीजें चाहिए, किन-किन चीजों की जरूरत आपको पड़ रही है प्रिपरेशन में, उस हिसाब से डिसाइड करना कि कौन सा कोर्स लेना है। बट कोई सा भी कोर्स लो, ठीक है, महापैक लो, इंडिविजुअल स्टेट स्पेसिफिक लो या लाइव वाला लो, किसी भी कोर्स के लिए आप कोड ए आर जे यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। So guys, this is all from my end in this particular session. Session अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, एंड चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। So I'll see you guys soon with another session. Till then, take care. All the best for your preparation. Bye bye.